तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं और आज की क्लास में क्लास बारहवीं का Ganit prashnawali 7.7 को सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही आसान है, सारे क्वेश्चन को करा देंगे और इसमें तीन फार्मूला सिर्फ यूज होता है, तो आपको फार्मूला याद हो जाएगा ना, तो फिर आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। उससे पहले हमने कहा था 7.6 में कि जिन बच्चों को अपना नाम बुलवाना है, आपके साथ क्या प्रॉब्लम है पढ़ने में, आप कहाँ से हो, मतलब जो भी आपको मेरे से जानना हो, पूछना हो, आप कमेंट कर सकते हो। तो लास्ट 6 या 7 बच्चे का सवाल है जो अपना नाम बुलवाना चाहते हैं या उनके साथ कुछ प्रॉब्लम है, वो हम पहले सजेस्ट करना चाहते हैं क्या क्या हमारे बच्चे के साथ हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले एम डी सबीर खान जो बोले हैं सर आ, बहुत अच्छा पढ़ाते हो, बहुत सारा लंबे अपना स्टेटमेंट दिए हैं, तो एम डी सबीर खान आपको दिल से thank you. और आप ऐसे ही पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, जो भी आपको डाउट दिक्कत आता है आप मेरे को ज़रूर बताओ कमेंट बॉक्स में। अगले क्लास में फिर आपका नाम लेंगे, आपका जो प्रॉब्लम होगा उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उसके बाद है ब्रांड कॉमेडी, आप किंग है सर बोले हैं, तो किंग नहीं है बट पढ़ाने की आप लोगों के साथ कोशिश रहता है, आप लोग को पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देंगे ताकि आपको कोई डाउट दिक्कत ना हो, ठीक है। हाँ, सूरज कुमार बोले हैं सर ऐप का नाम क्या है? ऐप का नाम जो है ना कार्ब अकाडमी है, C A R B academy, C A D A Y M Y, ठीक है। तो कार्ब अकाडमी ऐप डाउनलोड कर लेना और वहाँ से अपना क्लास कर सकते हो। उसके बाद डी पी यादव, इन्होंने भी बोला था सर मेरा नाम लेना, तो इनका हमने नाम ले लिया है, ठीक है। आ, भरत कुमार ये भी बोले हैं, तो इनका भी हमने नाम ले लिया है, ठीक है। और कुछ प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। ये हम आपको दो से तीन मिनट टाइम लिए, बट जो आप लोगों के साथ प्रॉब्लम होगा ना उस प्रॉब्लम के यहाँ पर बताएंगे तो बहुत सारे बच्चों को उससे आपके कमेंट से भी हेल्प मिल सकता है, ठीक है। तो जो आपके साथ भी नेक्स्ट वीडियो में आ, इसी वीडियो में कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपका प्रॉब्लम के लिए हम बात जरूर करेंगे, ठीक है। जो भी डाउट हो, पढ़ने में मन नहीं लगता है, ये सारे चीज़ें आप लिखो, आपके साथ क्या चल रहा है क्या नहीं हो रहा है, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखो, आपको प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व होगा ज़रूर हेल्प करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलो अब ज़्यादा बात नहीं करेंगे, चलते हैं अपने क्लास में। prashnawali 7.7 का प्रश्न कहता है कि एक से नौ तक के फलनों का समाकलन कीजिए। पहला प्रश्न है कि रूट अंदर फोर माइनस एक्स स्क्वायर। आइए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं, बहुत ही ईजी है, आप बस ध्यान देना, ठीक है। पहला प्रश्न क्या है, थोड़ा सा बुक को इधर रख लेते हैं ताकि हमें प्रश्न अच्छे से दिखता रहे, ठीक है।
बहुत ईजी है, ध्यान देना, ठीक है ना। पहला प्रश्न है कि रूट अंदर integration का साइन लगा देंगे, रूट अंदर फोर माइनस एक्स स्क्वायर ये है और यहाँ पर हमने डी एक्स लगा दिया। ये आपका मतलब क्वेश्चन है, इसे समाकलन करना है, सीधा सी बात है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सोचो क्या करें ये बहुत जल्दी बन जाए। तो तीन फार्मूला पढ़े ना, उसी तीन फार्मूला पर बनने वाला है। तो आप ऐसा करो, इसको लिखो एक बार Solution, integration रूट अंदर ये चार है ना, चार को आप क्या लिख सकते हो, दो का स्क्वायर, कोई दिक्कत है क्या, दो का स्क्वायर करेंगे चार होगा, और माइनस एक्स का स्क्वायर कर देंगे एक्स स्क्वायर होगा, और ये हो जाएगा डी एक्स, ठीक है। अब देखो तो यहाँ से integration रूट अंदर टू का square minus x square d x है। तो आपको हमने कुछ फार्मूला पढ़ाया था, याद है? देखो हमने लिख करके लाया ताकि आपको याद रहे। ये वाला रूट अंदर ए स्क्वायर, ए की जगह एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस कुछ भी हो सकता है, और ये एक्स स्क्वायर है, अभी बीच में माइनस हो, जब ये हो तो एक्स बाई टू रूट अंदर a square minus x square plus a square by two sine inverse x by ये होता है। तो यहाँ पर देखो तो ये ए स्क्वायर एक जगह दो है, सेम हमारा तीसरा फार्मूला लगेगा। तो इस फार्मूला पर इसको क्या कर देंगे, बैठा देंगे। जहाँ ए है टू रखेंगे, जहाँ एक्स है तो एक्स ही रखेंगे, बस इस फार्मूला पर बैठा देना है, आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए बात को, बहुत ईजी है। चलिए तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अब हमने यहाँ पर integration लगा दिया है तो सेम चीज़ को इसको उतार देंगे। अब आप कहोगे सर ये क्यों कर रहे हो, हमने गलती से कर लिया है, ये हमें integration यहाँ पर देने की जरूरत नहीं था क्योंकि यहीं पर डायरेक्ट हमारा टूट जाता। तो आप ऐसा करो ना, इसको नहीं लिखोगे तो अच्छा रहेगा, इसको लिखने से क्या फ़ायदा, एक ही चीज़ दो बार। आप डायरेक्ट इसको फार्मूला पर कर दो। क्या फार्मूला है, एक्स बाई टू होता है। क्या होता है इसका formula, x by two. Formula लिख दें क्या यहाँ बगल में, छोड़ो बार बार फार्मूला लिखने से फ़ायदा नहीं है क्योंकि हमने यहाँ पर रखा है, आप लोग वैसे लिख करके रखो, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। क्या होता है, x by two, x by two root अंदर a square minus x square होता है। ए का मान दो है ना, तो दो का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर होता है तो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बीच में प्लस होता है तो प्लस। अब क्या होता है, ए स्क्वायर, ए का मान क्या है दो, तो दो का स्क्वायर हो जाएगा। अब बटे क्या होता है टू, साइन इनवर्स, तो साइन इनवर्स एक्स, एक्स का मान है तो एक्स, ए का मान क्या है, ए का मान दो है तो दो, अब प्लस क्या कर देंगे सी, हो गया काम। बस इसको आप सॉल्व कर दो, देखो क्या होगा, एक्स बाई टू रूट अंदर दो का स्क्वायर करोगे चार होगा, एक्स का स्क्वायर करोगे एक्स स्क्वायर प्लस ये दो का स्क्वायर करोगे चार, और चार में दो से भाग दो दोगे कितना आएगा, दो आ जाएगा। तो दो साइन इनवर्स एक्स बाई टू और प्लस सी, ये देखो आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो कितना सिंपल है, ये तो दो लाइन में ही बन गया। तो दो लाइन में सारे नहीं बनेंगे, कुछ अलग भी होते हैं प्रश्न, ऐसा नहीं कि सारे दो लाइन में बन जाएंगे, अच्छे अच्छे प्रश्न भी मिलेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट कंप्लीट होता है, सेकंड को देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, question number two. Question two क्या है, integration रूट अंदर one minus four x square d x, ये आपका प्रश्न है, ठीक है। अब इस प्रश्न को सॉल्व करना है, कैसे करेंगे सोचो। पहले तो इसको ए स्क्वायर के रूप में तोड़ेंगे, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर के रूप में, integration रूट अंदर एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, minus two four x square है ना, तो इसको हम टू एक्स का स्क्वायर कर देंगे और ये हो जाएगा डी एक्स, ठीक है। अब देखो ए स्क्वायर है लेकिन ये एक्स के रूप में नहीं है ना, तो हम जानते हो क्या करते हैं, इस टू एक्स को पुट कर लेंगे जेड, जैसे हमने सेवन पॉइंट टू में किया था, पुट टू एक्स को हमने जेड पुट कर लिया। अब इसको एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो पता है क्या होगा, टू एक्स का टू हो जाएगा और जेड का d z by d x हो जाएगा। इसको करेंगे तो डी एक्स का जो मान हो जाएगा डी जेड बाई टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा डी जेड बाई टू। अब यहाँ डी एक्स की जगह रख देंगे तो integration रूट अंदर वन का स्क्वायर माइनस टू एक्स को क्या माने हो जेड ना, तो जेड का स्क्वायर और डी एक्स का मान क्या है डी जेड बाई टू। तो वन बाई टू जो है ना वो कांस्टेंट है, हम इसको कर देंगे बाहर। अब यहाँ देखो क्या बचेगा, रूट अंदर वन का स्क्वायर और माइनस जेड का स्क्वायर और ये डी जेड, यानी ए स्क्वायर तो है, एक्स का ही मान है लेकिन जेड है, तो एक्स जेड से मतलब नहीं है, फार्मूला तो हमारा वही लगेगा, A square minus x square वाला लगा दो, क्या होता है वन बाई टू ज्यों का त्यों। चलो इसका फार्मूला क्या होगा, एक्स पर जब यहाँ एक्स रहता है तो एक्स बाई टू होता है, तो जेड है तो जेड बाई टू हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है ना सबको। Z by two root root अंदर A square, A square minus x square होता है, एक्स के बदले क्या है जेड, तो जेड का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस साइन इनवर्स नहीं ए स्क्वायर होता है, ए का मान क्या है वन, वन का स्क्वायर, अब बाई क्या होता है, ये क्या होता है जेड ना, sorry A square by two होता है, तो ए स्क्वायर यानी ए का मान दो, यहाँ टू होता है तो टू लिख दिया, ठीक है। उसके बाद होता है साइन इनवर्स, तो साइन इनवर्स क्या होता है एक्स बाई ए, तो जेड का मान है एक्स की जगह, तो जेड बाई ए, ए का मान क्या है एक, अब प्लस क्या हो जाएगा सी। अब जेड का मान क्या करेंगे पुट कर देंगे, एक बटे दो, जेड का मान क्या है देखो, जेड का मान क्या पुट किए हो टू एक्स, यहाँ देखो टू एक्स है तो टू एक्स रखेंगे, तो टू एक्स बाई टू हो गया, रूट अंदर वन का स्क्वायर वन और जेड का मान टू एक्स है तो टू एक्स का होल स्क्वायर कर देंगे, प्लस वन अब बाटे में दो हो जाएगा और ये साइन इनवर्स जेड का मान टू एक्स बटे एक और प्लस सी। अब देखो, अब यहाँ से ये दो दो कटा देंगे, वन से और एक्स ले करेंगे एक्स और ये दो इसमें गुना करेगा तो एक्स बटा दो हो गया, रूट अंदर वन माइनस दो का स्क्वायर करेंगे फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा और एक बटा दो एक बटा दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बटे चार। साइन इनवर्स टू एक्स में एक्स से भाग देंगे टू एक्स हो जाएगा और प्लस सी, ये आपका आंसर हो जाएगा। I hope कि आप लोग को एक क्वेश्चन नंबर टू समझ में आ गया होगा। बहुत ही ईजी है, कोई ज़्यादा कठिन नहीं है, सही से बनाओगे तो ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो क्या है आपका। क्वेश्चन थ्री है integration रूट अंदर x square plus four x plus six d x, ये आपका प्रश्न है। अब इस प्रश्न को सॉल्व करना है तो ये तो ना a x a square minus x square है, ना a square plus x square, ना x square plus a square, तीनों में से किसी में नहीं है ना। तो पहले किसी एक में तोड़ेंगे, कैसे तोड़ेंगे आइए। सबसे पहले क्या करते हैं, आपको पूर्ण वर्ग बनाने की मेथड पढ़ाए थे, उसी से इसको तोड़ देंगे। रूट अंदर इसको तोड़ेंगे, एक्स है ना तो ए का स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर करते हैं, यहाँ प्लस है तो इसको ए ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे। यदि यहाँ माइनस रहता तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ते हैं। हमने पूर्ण वर्ग बनाने के मेथड पहले ही पढ़ चुके हैं सेवन पॉइंट चार में, ठीक है। प्लस है तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे, कैसे देखो, एक्स है तो एक्स का स्क्वायर कर दिए, यहाँ प्लस लिखेंगे टू, ए का मान एक्स है, अब बी का मान क्या रखें कि यहाँ फोर एक्स हो जाए, तो दो रखेंगे तो हो जाएगा, तो बी का मान कितना गया दो, तो दो का कर देंगे स्क्वायर। एक बार जोड़ते हैं ना, एक बार घटाना पड़ता है ताकि मान में फर्क ना पड़े। अब प्लस छः है इसको ज्यों का त्यों लिख देंगे और यहाँ से डी एक्स। अब क्या करेंगे, integration रूट अंदर, यहाँ तक तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया, यानी एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ से ये चीज़ आ जाएगा। अब ये माइनस दो का स्क्वायर करेंगे चार, अब प्लस हो जाएगा छः और ये हो जाएगा डी एक्स। अब यहाँ से integration रूट अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ये छः और छः में से चार घटाएंगे ये कितना आएगा, प्लस दो आ जाएगा और ये डी एक्स इतना आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। हमें फार्मूला क्या पढ़े हैं, हम तो तीन फार्मूला पढ़े हैं कि x square minus a square, चाहे x square plus a square, चाहे ए स्क्वायर माइनस, मतलब स्क्वायर के रूप में होना चाहिए। तो ये तो स्क्वायर के रूप में है लेकिन ये नहीं है, तो इसको भी कैसे तोड़ेंगे, आइए integration रूट अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और इसको स्क्वायर के रूप में तोड़ना है ना, तो रूट दो का स्क्वायर कर दो, क्योंकि चार चार का वर्गमूल दो हो जाएगा। हमने इसको भी स्क्वायर के रूप में तोड़ दिया। अब ये कौन सा फॉर्मूला लगेगा, X square plus A square वाला, लेकिन उससे पहले एक्स के रूप में नहीं है, एक्स प्लस टू के रूप में ही है। तो हम इसे क्या कर देंगे, इसे पुट कर देंगे z, put x plus two बराबर जेड। इसे एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो क्या होगा, ये वन हो जाएगा और जेड का हो जाएगा d z by d x, यानी डी एक्स का मान क्या हो जाएगा, डी जेड। ठीक है, यानी हम इस एक्स प्लस टू को क्या पुट कर लिए, जेड। तो जहाँ एक्स प्लस टू था ना वहाँ पर क्या हो जाएगा, अब जेड हो जाएगा। तो जेड का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर और यहाँ पर डी एक्स के बदले क्या लिखेंगे, डी जेड। तो ये देखो जेड के बदले एक्स के बदले जेड है, तो z square plus A square, x square plus A square का हो चाहे z square plus A square का हो, हमारा कौन सा लगेगा फार्मूला, ये दो नंबर, ये वाला। ठीक है, अब देखो अब लगा देंगे, क्या होता है फार्मूला, क्या होता है फार्मूला, एक्स बाई टू, यहाँ जेड है तो ये हो जाएगा जेड बाई टू। ठीक है, जेड बाई टू। उसके बाद क्या होता है, रूट अंदर, रूट अंदर क्या होता है, x square plus A square, तो जेड का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ए के बदले रूट टू है। ठीक है, प्लस ए स्क्वायर होता है, ए का मान रूट टू है तो रूट टू का स्क्वायर बाई टू। ठीक है, उसके बाद लॉग मापांक होता है जेड, यानी एक्स होता है तो जेड यहाँ लिखेंगे, जेड अब प्लस रूट अंदर x square plus z, x square plus A square होता है, तो यहाँ जेड है तो जेड और ए के बदले रूट टू है तो रूट टू का स्क्वायर और प्लस सी होता है। ठीक है, कोई डाउट, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब जेड का मान भर दो, जेड का मान है एक्स प्लस टू, तो x plus two by two root अंदर, इसको जेड के बदले भरेंगे ना, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर हो जाएगा और रूट टू का करेंगे तो टू होगा, इसको करेंगे तो टू बाई टू हो जाएगा, और ये लॉग जेड का बदले x plus two plus root अंदर जेड के बदले एक्स प्लस टू का स्क्वायर और प्लस दो का स्क्वायर करेंगे तो दो और प्लस सी। और फाइनल देखो हमारा आंसर आ जाएगा x plus two by two root अंदर, जब इसको तोड़ोगे ना एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर प्लस टू, तो ये आएगा x square two A B यानी फोर एक्स, और यहाँ दो का स्क्वायर करना चार और दो छः हो जाएगा, और प्लस ये दो दो तो कट जाएगा, ये हमारा लॉग हो जाएगा मापांक x plus two plus root अंदर, इसको भी तोड़ोगे इसके जैसा ही होगा, तो x square plus four x plus six और प्लस सी। ये देखो हमारा फाइनल आंसर होगा ये वाला। ठीक है, समझ में आया सबको, कोई डाउट नहीं है ना किसी को? बस फार्मूला याद रहेगा फिर आपको कोई दिक्कत हो ही नहीं सकता, मैं गारंटी देता हूँ इस बात के लिए। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर को देखेंगे।
फोर क्या है, question number four, integration root अंदर x square plus four x plus one d x, ये आपका प्रश्न है, ठीक है। तो इसको भी हम पूर्ण वर्ग बनाने की मेथड पर तोड़ेंगे, बिल्कुल आसान है। integration रूट अंदर प्लस है ना, तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर टूटेगा, तो a square plus two a, b का मान क्या रखें कि फोर एक्स आ जाए तो टू रख दो, प्लस बी स्क्वायर होता है तो टू का स्क्वायर। उसके बाद देखो तो ये प्लस है, एक बार इसे क्या कर देंगे माइनस, ताकि मान में कोई फर्क नहीं पड़े, प्लस वन है तो प्लस वन और ये डी एक्स, ठीक है। अब क्या करेंगे, integration रूट अंदर यहाँ तक तो ये हमारा फार्मूला बन जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और यहाँ से क्या हो जाएगा, जब इसको सॉल्व करेंगे तो दो का स्क्वायर कितना होगा, दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, चार में से जाएगा माइनस तीन, यानी माइनस तीन डी एक्स, ये चीज़ आ गया। तो इसको x square plus a square के रूप में तोड़ना है ना, ये तो स्क्वायर में है, ये नहीं है, तो रूट अंदर हो जाएगा एक्स प्लस टू का whole square minus root three का स्क्वायर और ये d x, x square minus a square, यानी पहला जो फार्मूला लगा है ना वो वाला लगेगा फार्मूला। आइए इसे लगा देते हैं, लेकिन उससे पहले ना एक्स प्लस टू को पुट कर लेंगे z, put x plus two को हमने जेड पुट कर लिया। एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो एक्स का एक हो जाएगा और जेड का d z by d x हो जाएगा। यहाँ से डी एक्स बराबर डी जेड हो गया। अब देखो तो integration रूट अंदर एक्स प्लस टू का हमने जेड पुट किया है ना, तो जेड का स्क्वायर हो जाएगा माइनस ए के बदले क्या है रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा और ये डी एक्स के बदले डी जेड। अब देखो जेड के बदले एक्स के बदले जेड है, सेम फार्मूला वही पहला जो फार्मूला पढ़ा है ना वो वाला फार्मूला लगा दो, क्या होगा। सबसे पहले देखो इसके लिए फार्मूला क्या होता है एक्स बाई टू, तो एक्स का मान क्या है जेड, ये हो जाएगा जेड बाई टू, ठीक है। रूट अंदर क्या होता है, ये होता है हमारा x square minus a square, तो यहाँ एक्स के बदले जेड है तो जेड स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर, बीच में होता है माइनस, अगेन होता है ए स्क्वायर, ए का मान क्या है रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर बाई टू। अब ये होता है लॉग मपांक एक्स, एक्स के बदले क्या है जेड, तो जेड लिखेंगे। अब प्लस रूट अंदर x square minus a square होता है तो z square minus root three का स्क्वायर हो जाएगा। अब प्लस क्या लग जाएगा सी, ठीक है, यहाँ मपांक रहेगा। अब बस जेड का मान रख दो, आंसर हो जाएगा। तो जेड का मान क्या है x plus two, x plus two by two root अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर और रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे ना तो रूट नौ होगा, नौ का वर्गमूल कितना होगा, तीन हो जाएगा, माइनस ये नौ यानी तीन बटा दो हो जाएगा, और ये लॉग जेड का मान है x plus two, x plus two plus root अंदर जेड का मान भर दो, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस तीन और प्लस सी, ये हो गया। अब देखो x plus two by two root अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर करेंगे ना तो एक्स स्क्वायर होगा और टू ए बी यानी फोर एक्स होगा, और देखो दो का स्क्वायर चार, चार में से तीन जाएगा एक, यानी यहाँ पर एक आ जाएगा। अब माइनस तीन बाई दो लॉग मापांक x plus two plus root अंदर, इसको भी तोड़ोगे तो पता है ये वाला आएगा x square plus four x plus one और प्लस सी। ये देखो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। ठीक है, आया सबको समझ में? तो देखो कुछ नहीं है, बस पूर्ण वर्ग बनाने की मेथड और उसके बाद ये सिंपल सा फार्मूला लगा दो, आपका आंसर हो जा रहा है। तो हमारा चार नंबर भी कंप्लीट होता है। अब हम पाँच नंबर देखेंगे कि पाँच नंबर हमारा क्या है। पाँच नंबर प्रश्न है integration रूट अंदर वन माइनस फोर एक्स, ये थोड़ा सा उल्टा लिख दिया है, माइनस एक्स स्क्वायर और ये डी एक्स, ये आपका प्रश्न है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं ना, देखो सबसे पहले integration, इसमें से क्या करते हैं, माइनस कॉमन ले लेंगे, माइनस कॉमन लेंगे तो ये x square plus four x और ये प्लस तो माइनस हो जाएगा और ये डी एक्स। ठीक है, अब यहाँ से integration रूट अंदर माइनस को बाहर, इसको पूर्ण वर्ग बनाने की मेथड पर तोड़ते हैं। यहाँ प्लस है ना, तो कौन सा फार्मूला पर बनेगा, एक्स का स्क्वायर कर देंगे प्लस टू, ए का मान एक्स है, बी का मान क्या रखे कि फोर एक्स हो जाए तो टू। ठीक है, अब प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा तो टू का स्क्वायर, और उसके बाद एक बार प्लस तो एक बार माइनस करना पड़ता है, और उसके बाद माइनस वन और ये हो जाएगा डी एक्स। आगे बढ़ते हैं तो integration रूट अंदर ये माइनस का माइनस, यहाँ तक किसका फार्मूला बना, ये बन गया एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। ठीक है, और ये देखो दो दूनी का चार और माइनस एक, यानी ये हो जाएगा माइनस पाँच और ये डी एक्स। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको पुट कर लेंगे जेड, क्या पुट करेंगे, जेड। ठीक है, बात समझ में आ रही है? और नहीं तो उससे पहले जानते हो क्या कर दो, ये माइनस है ना, इस माइनस को हटा दो। कैसे हटेगा, रूट अंदर इस माइनस को गुना करेंगे प्लस बन जाएगा, तो इस प्लस को हम पाँच को पहले लिख लिया। ठीक है, और इसको करेंगे तो माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा क्या हमारा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर डी एक्स। ठीक है, ये स्क्वायर में है, ये नहीं है, स्क्वायर में कैसे तोड़ेंगे, रूट में लगा देंगे, हो जाएगा।
तो ये हो जाएगा रूट पाँच का square minus x plus two का square d x. A square minus x square पर तोड़ेंगे तो क्या बनेगा, फार्मूला याद है ना कि भूल गए हो? हाँ एक बात और, एक्स प्लस टू का हम पुट कर देंगे पहले जेड, ताकि आपको समझ में आ जाए बात है। एक्स प्लस टू का हमने जेड पुट कर लिया, अवकलन करेंगे तो वन और जेड का हो जाएगा d z by d x. यहाँ से डी एक्स बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा डी जेड। तो यहाँ आएंगे integration रूट अंदर रूट फाइव का स्क्वायर माइनस एक्स प्लस टू का जेड, जेड का स्क्वायर और ये हो जाएगा डी जेड, ठीक है। अब यहाँ देखो ये ए स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर, एक्स के बदले जेड है, बस अलग अलग रख देंगे तो क्या हो जाएगा फार्मूला, एक्स बाई टू होता है तो यहाँ पर जेड बाई टू हो गया। रूट अंदर क्या होता है, A square minus x square होता है ना, ए का मान क्या है रूट पाँच है ना, तो रूट पाँच का स्क्वायर कर देंगे, A square minus x square तो रूट पाँच का स्क्वायर और यहाँ पर जेड का स्क्वायर तो जेड का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। प्लस होता है ए स्क्वायर बाई टू तो रूट फाइव का स्क्वायर बाई टू, और ये साइन इनवर्स होता है तो साइन इनवर्स और एक्स का मान क्या है, एक्स का मान जेड है ना, जेड और प्लस ए का मान क्या है रूट फाइव, तो यहाँ पर रख देंगे रूट फाइव ही है ना, x plus x plus two होता है क्या, सॉरी यहाँ पर A square by two sine inverse x by A होता है, तो एक्स का मान हमारा जेड है ना, तो जेड हो जाएगा, सॉरी ये जेड हो जाएगा, जेड बाई ए, ए का मान क्या है root five, z by root five हो जाएगा plus c, sine inverse x by a होता है तो एक्स के बदले जेड और ए के बदले रूट फाइव ऐसा होगा। अब जेड का मान भर दो, जेड का मान क्या है, ऊपर देखो एक्स प्लस टू है, x plus two by two root अंदर पाँच का रूट फाइव है ना, सॉरी रूट फाइव का स्क्वायर यानी पाँच हो जाएगा, और जेड का मान भर देंगे एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर प्लस ये पाँच बटा दो हो जाएगा, ये साइन इनवर्स एक्स का मान है एक्स प्लस टू और ये हो जाएगा रूट पाँच और प्लस सी। अब जेड का मान यह जो है ना इसको पुट कर देंगे, पुट तो कर ही दिए, उसको तोड़ देंगे, तो पता है क्या तोड़ेंगे तो होगा, एक्स का स्क्वायर करेंगे ना तो एक्स स्क्वायर होगा और टू का स्क्वायर करेंगे माइनस फोर होगा और two x minus four x होगा, तो पाँच में से ये चार जाएगा तो एक आ जाएगा और माइनस फोर एक्स होगा, अब माइनस क्या होगा एक्स स्क्वायर होगा। जब इसको तोड़ोगे ना ये चीज़ आएगा, हमें पता है, आप करके देख लेना, और पीछे सब समझाए हैं तो आपको समझ में आ ही गया होगा। Sine inverse x plus two by root five plus c, ये इजी है यार, छोड़ भी देंगे तो आप सारे क्वेश्चन बना सकते हो, क्या नहीं बनेगा, सारे बना सकते हो, मैं इतना गारंटी दे सकता हूँ आप लोग के लिए, ठीक है। तो पाँच नंबर भी कंप्लीट होता है। अब हम छः नंबर देखेंगे। छः नंबर आपका प्रश्न है, ध्यान देना, ये तो बहुत ईजी है, छोड़ भी देंगे तो आप लोग बना सकते हैं इस क्वेश्चन को। रूट अंदर X square plus four x और माइनस फाइव डी एक्स, ये आपका प्रश्न है, ठीक है। अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे, पहले पूर्ण वर्ग बनाने की मेथड पर तोड़ेंगे। क्या हो जाएगा, रूट अंदर रूट अंदर ए का स्क्वायर प्लस है तो प्लस होगा टू, ए का मान एक्स, बी का मान क्या रखेंगे फोर एक्स हो जाएगा तो टू, और प्लस बी स्क्वायर होता है तो बी का मान टू मिल गया तो टू का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर और माइनस फाइव, और ये हो गया डी एक्स, ठीक है। अब आगे बढ़ाएंगे, integration रूट अंदर यहाँ तक तोड़ेंगे तो कौन सा फार्मूला होगा, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और इसको करेंगे तो माइनस चार हो जाएगा और ये माइनस पाँच डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करें तो यहाँ से integration रूट अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर और ये माइनस नौ डी एक्स हो गया। अब आगे बढ़ाते हैं तो integration रूट अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस नौ है ना, तो तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा, तो तीन का स्क्वायर हमने कर दिया और ये हो गया डी एक्स, ठीक है। समझ में आ रही है बातें ना, कोई किसी को डाउट तो नहीं आ रहा है ना। चलो अब हम क्या करते हैं कि x plus two को हम पुट कर लेते हैं z, put x plus two को हमने z put कर लिया। X के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो one equal to d z by d x हो जाएगा और यहाँ से डी एक्स बराबर डी जेड आ गया। अब हम इसको भरेंगे, integration रूट अंदर x plus two को हमने z किया है ना, तो z का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर ये डी एक्स। अब क्या करते हैं, x square minus a square पे तोड़ेंगे तो x square minus a square यानी पहला फार्मूला ये क्या होता है एक्स बाई टू, तो यहाँ पर हो जाएगा जेड बाई टू, ठीक है। और रूट अंदर x square minus a square होता है तो जेड का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर तीन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। सबको बातें समझ में आनी चाहिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ए स्क्वायर, ए का मान है तीन, तो तीन का स्क्वायर बाई टू। उसके बाद क्या होता है लॉग मापांक एक्स प्लस टू यानी यहाँ जेड है तो जेड अब प्लस रूट अंदर एक्स स्क्वायर यानी जेड का स्क्वायर अब प्लस अब माइनस होता है ना, माइनस है तो माइनस हो जाएगा तीन का स्क्वायर अब प्लस सी। बस जेड का मान भर दो, आंसर हो जाएगा। जेड का मान क्या है x plus two by two root अंदर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, ये हो जाएगा नौ बटा दो, ये लॉग जेड का मान है x plus two plus root अंदर जेड का मान है एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस नौ प्लस सी। अब हम क्या करेंगे, X plus two by two root अंदर इसको तोड़ेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा और टू ए बी यानी ये फोर एक्स हो जाएगा और चार और तितरी का नौ, ये कितना हो जाएगा, नौ में से चार घट जाएगा यानी माइनस पाँच आ जाएगा, माइनस नौ बटा दो ये लॉग मपांक x plus two plus root अंदर x square plus four x minus five plus c, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, समझ में आया सबको, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को? सबको छः नंबर प्रश्न समझ में आ गई। चलो सात नंबर देखते हैं। सात नंबर प्रश्न क्या आपका, सात नंबर सब लोग देखो, थोड़ा सा ठीक क्वेश्चन लग रहा है मेरे को। सात नंबर है integration one plus one plus three x minus x square d x, ये आपका प्रश्न है। अब सबसे पहले क्या करेंगे, ध्यान देना, थोड़ा सा लगेगा कठिन इसका Solution करने में, लेकिन इजी है। ठीक है, सबसे पहले माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन लेंगे तो ये बन जाएगा x square minus three x और प्लस वाला माइनस, यानी माइनस वाला प्लस प्लस वाला माइनस बन गया। अब क्या करेंगे, integration रूट अंदर माइनस को बाहर कर देते हैं, इसको तोड़ेंगे पूर्ण वर्ग बनाने के मेथड से, तो यहाँ माइनस है ना, तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर टूटेगा, तो एक्स का स्क्वायर माइनस टू ए का मान एक्स और बी का मान क्या रखेंगे, थ्री एक्स आ जाए, तो रख दो थ्री बाई टू, तो यहाँ से क्या होगा, टू टू कट जाएगा, थ्री और एक्स बचेगा, थ्री एक्स आ गया, यानी बी का मान जो होगा थ्री बाई टू होगा, तो थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, एक बार प्लस तो एक बार माइनस, माइनस वन और ये हो गया डी एक्स। अब यहाँ से integration माइनस रूट अंदर इसको तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक्स माइनस बी का मान तीन बटा दो है ना, तो तीन बटा दो का होल स्क्वायर, बटा में है, बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं। इसको तोड़ोगे ना तो ये हो जाएगा माइनस नौ बटा चार और ये हो जाएगा माइनस वन और ये डी एक्स। जब इसको तोड़ देंगे तो रफ में जाओ और तोड़ लो, क्या होगा, एक्स माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर और इसको तोड़ोगे तो नौ और चार तेरह हो जाएगा ना, नौ चार तेरह हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तेरह बटा चार और ये डी एक्स। इसको स्क्वायर के रूप में ले जाना है तो रूट लगा देंगे, integration माइनस रूट अंदर एक्स माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर माइनस, देखो इसको तोड़ेंगे तो रूट तेरह अब बटा इसको दो कर देंगे, इसका स्क्वायर करेंगे तो सेम चीज़ आ जाएगा। अब क्या करेंगे, इसको हम पुट कर देंगे जेड, पुट एक्स माइनस, नहीं एक बात और यहाँ पर क्या करते हैं ना, ये माइनस हमारा बच्चा है तो माइनस को गुना करके आगे उसका काम बढ़ाएंगे, रूट अंदर गुना करेंगे तो माइनस वाला बन जाएगा प्लस, तो रूट तेरह बटा दो का होल स्क्वायर और ये प्लस वाला माइनस बन जाएगा, एक्स माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर और ये डी एक्स। अब a square minus x square के फार्मूला पर बन गया तो लगा दो फार्मूला, लेकिन उससे पहले ये देखो, ये जो हमारा एक्स है, एक्स माइनस तीन बटा दो जो है ना, उसको पुट कर लो जेड, तीन बटा दो को हमने जेड पुट कर लिया। एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे वन और जेड का हो जाएगा d z by d x. यहाँ से डी एक्स बराबर हमारा हो गया डी जेड। अब क्या करेंगे, integration रूट अंदर क्या हो जाएगा, रूट तेरह बटा दो का होल स्क्वायर माइनस इसको हमने जेड का स्क्वायर कर दिया और ये हो जाएगा डी जेड। अब फार्मूला पर कन्वर्ट कर देंगे तो क्या होता है, एक्स बाई टू, एक्स का मान है जेड तो जेड बाई टू, ठीक है, रूट अंदर a square minus x square, तो इसको ए स्क्वायर करेंगे तो रूट तेरह बटा दो का whole square minus x square and z का स्क्वायर, ठीक है, आ, बीच में प्लस होता है, ए स्क्वायर बाई टू होता है तो रूट तेरह बटा दो का होल स्क्वायर बाई टू हो गया। साइन इनवर्स एक्स, एक्स का मान है जेड बाई ए, ए का मान होता है ये जेड है, रूट तेरह बटा दो प्लस सी हो गया। अब इसको सही से कर दो, जेड का मान आपको पता है कि एक्स माइनस तीन बटा दो है रूट अंदर, जब इसको तोड़ेंगे तो तेरह बटा दो हो जाएगा, नहीं चार हो जाएगा, तेरह बटा चार जब इसको तोड़ेंगे तो, और जेड का मान है एक्स माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको करेंगे तो कितना होगा, तेरह बटा चार और बटे हो जाएगा दो, और ये हो जाएगा साइन इनवर्स जेड का मान है एक्स माइनस तीन बटा दो और ये हो जाएगा रूट तेरह बटा दो और प्लस सी। अब देखो हम डायरेक्ट कर लेते हैं, यहीं पर जगह नहीं है तो ठीक है, आप आराम से कर लेना रफ में जा करके। अब जब इसको तोड़ोगे ना, पता है क्या आएगा, ये वाला चीज़ आएगा, ये वाला, ठीक है। तो हम डायरेक्ट उसको क्या कर देंगे, रख देंगे one plus three x minus x square. कहोगे आपको कैसे सर पता, तो सभी क्वेश्चन में जो इसको सॉल्व कर रहे हैं ना, वही क्वेश्चन वाला आ जा रहा है, तो हम पकड़ लेंगे फिर। चलो इसको करेंगे तो क्या होगा, ये क्या होगा, इसको कटा देंगे, जब इसको कटाएंगे तो क्या होगा, ये दो चल जाएगा इसके साथ गुना करने, तो तेरह बटा कितना हो जाएगा, चार दूना का आठ। ये साइन इनवर्स, जब इसको तोड़ेंगे ना, ये टू जाएगा ऊपर, तो टू से एक्स से करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, और ये टू टू कट जाएगा, माइनस थ्री बच जाएगा, और नीचे रूट थ्री और प्लस सी। ये सब आप लोग आपको करना आएगा ना, गुना भागा सब सीख जाओ यार, बहुत ईजी चीज़ है। तो इसी के साथ हमारा आंसर कंप्लीट होता है। यदि आपको गुना भागा में दिक्कत होगा तो थोड़ा सा वीडियो को रोक करके देखो, समझ में आ जाएगा, ठीक है। सात नंबर कंप्लीट होता है, कोई दिक्कत नहीं है। सात नंबर कंप्लीट, छः नंबर कंप्लीट। अब हम आठ नंबर देखते हैं। आइए तो आठ नंबर प्रश्न देखिए क्या है आपका। आठ नंबर प्रश्न है कि integration रूट अंदर x square plus three x d x, ये आपका प्रश्न है। इसे हमें क्या करना होगा, इसे पूर्ण वर्ग बनाने के मेथड पर ले जाना होगा, तभी तो बन पाएगा, नहीं तो कैसे होगा फार्मूला पे। तो integration रूट अंदर इसको तोड़ेंगे एक्स का स्क्वायर, क्योंकि प्लस है तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे ही बनेगा, और टू ए का मान क्या रखें, एक्स है तो एक्स रखेंगे, बी का मान क्या रखें कि तीन बटा थ्री एक्स आ जाए, तो थ्री बाई टू रख देंगे, हो जाएगा, टू टू कट गया, थ्री एक्स हो गया, तो बी का मान मिल गया थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। एक बार प्लस तो एक बार माइनस, अब इतना ही तक है तो इतना ही तक छोड़ देंगे क्योंकि आगे हमारा कुछ है नहीं, यदि रहता तो लिख देते, नहीं है तो कोई बात नहीं। अब आगे बढ़ाएंगे integration रूट अंदर, यहाँ तक तो फार्मूला बन गया x plus three by two का होल स्क्वायर, और ये बन जाएगा माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर, और ये d x, x square minus a square के फार्मूला पर तोड़ दो, हो जाएगा। तो इसको पुट कर दो एक्स प्लस तीन बटा दो को जेड, अवकलन करोगे तो एक का, और ये तो जीरो हो जाएगा, d z by d x, तो यहाँ से डी एक्स बराबर हो गया डी जेड। इसको फार्मूला पे तोड़ेंगे तो integration रूट अंदर, इसको तो पूरा जेड मान लिए हैं, तो जेड का स्क्वायर माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर और ये डी जेड। अब क्या करेंगे, integration इसको तोड़ेंगे x square minus a square के फार्मूला पे, तो क्या हो जाएगा, ये आपको फार्मूला बनेगा कि z by two, z by two root अंदर जेड का स्क्वायर, जेड का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर यानी तीन बटा दो का स्क्वायर, ठीक है। और ये हो गया माइनस ए स्क्वायर होता है ना, तो ए का मान तीन बटा दो का स्क्वायर है, और बटे क्या होता है दो। उसके बाद लॉग मापांक एक्स होता है तो यहाँ जेड है प्लस रूट अंदर एक्स, तो जेड का स्क्वायर माइनस तीन बटा दो का स्क्वायर और प्लस सी। अब देखो तो जेड का मान भर दो, एक्स प्लस तीन बटा दो रूट अंदर एक्स प्लस तीन बटा दो का होल स्क्वायर माइनस नौ बटा चार माइनस नौ बटा चार और बटे दो, ये लॉग जेड का मान है एक्स प्लस तीन बटा दो प्लस रूट अंदर एक्स प्लस तीन बटा दो का स्क्वायर और माइनस नौ बटा चार और प्लस सी। आपको पता है ना कि एक्स प्लस तीन बटा दो जब इसको तोड़ोगे ना, पता है क्या आएगा, ऊपर वाला जो आपका क्वेश्चन है x square plus three x हो गया माइनस, इसको गुना कर देंगे तो नौ बटा चार दूनी आठ हो जाएगा लॉग और एक्स प्लस तीन बटा दो ही रहने दो, नहीं तो इसको जोड़ घटाव कर सकते हो तो करो, नहीं तो छोड़ दो, इतना ही पर अच्छा है। और जब इसको करोगे तो ये आएगा x square plus three x plus c, क्योंकि यहाँ पर जो है ना जो क्वेश्चन रहता है वही आंसर होता है, तो यहाँ पर डायरेक्ट ही तोड़ दो आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी कंप्लीट होता है। अब इसका लास्ट है नौ नंबर, नौ नंबर देखो क्या है, नौ नंबर आपका प्रश्न है और ये लास्ट है। दस से ग्यारह आपको होमवर्क दिया जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इतना सारा बनाए तो आप भी तो दो बनाओ, बना करके और उसको सेंड करना होगा। One plus x square by now D x है, ठीक है। तो यहाँ से इसका Solution करेंगे, integration रूट अंदर वन का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा, और यहाँ से एक्स बटा थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा, और ये डी एक्स। यहाँ से पुट करेंगे एक्स बाई थ्री को हमने जेड, एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो वन बाई थ्री और ये d z by d x. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से d x equal to three d z हो जाएगा, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कर लेंगे तो रूट अंदर वन का स्क्वायर और इसको हमने जेड मान लिया था, जेड का स्क्वायर डी एक्स का मान है कितना, थ्री डी जेड, तो थ्री कांस्टेंट हो गया, बाहर निकाल देंगे। integration क्या बच जाएगा, रूट अंदर वन का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर और ये हो गया डी जेड, ठीक है। लेकिन a square plus x square कोई फार्मूला नहीं होता है, तो हम इसको ऐसे कर देंगे, पहले एक्स वाला यानी जेड का लिख देंगे जेड स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, इसका तो फार्मूला जानते हो, तो फार्मूला पर लगा दो, ये थ्री का थ्री ब्रैकेट रहेगा क्योंकि सबके लिए गुना करेगा। ये हो जाएगा क्या हमारा जेड बाई टू रूट अंदर जेड स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, क्योंकि ये स्क्वायर होता है, प्लस अब क्या होता है आ, एक ए स्क्वायर होता है ना, ए का स्क्वायर वन और ये नीचे क्या होता है टू, उसके बाद लॉग मापांक जेड प्लस रूट अंदर जेड का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और प्लस सी। यहाँ से हो जाएगा थ्री, जेड का मान क्या है देखो ऊपर एक्स बाई थ्री, रूट अंदर एक्स बाई थ्री का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई नाइन हो जाएगा और प्लस एक, और यहाँ से एक बटा दो ये लॉग एक्स बाई थ्री और प्लस ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई नाइन और प्लस वन और प्लस सी। अब इसको तीन से गुना करा देंगे, क्या होगा जब गुना कराएंगे तो देखो ध्यान देना, यहाँ पर हमने मिस्टेक किया है, पहले से दो है ना तो दो को हमने छोड़ दिया यार, तो गुना करेंगे तो थ्री एक्स बटे छः हो जाएगा, रूट अंदर एक्स स्क्वायर बटे नौ प्लस एक हो जाएगा, अब प्लस एक बटा दो ये log x by three plus root अंदर x square by nine plus one और प्लस सी हो जाएगा। इसको कटाना चाहते हो तो कटा दो, नहीं तो छोड़ दो। ये हो जाएगा last x by two root अंदर ये x square plus nine plus one है ना, यदि आपका क्वेश्चन ऐसे है तो आप यही ऐसे लिख सकते हो, क्योंकि इधर उधर लिखने से कोई दिक्कत नहीं है। अरे इतना तो समझदार हो गए हो यार। अब हम ये सब क्वेश्चन क्या बनाए, हम आपको पहले ही बोले थे कि आप फार्मूला याद कर लो और खुद से प्रश्न को हल कर दो, प्लस सी आंसर। बाकी जो प्रश्न है आप लोग जरूर बनाइएगा दस और ग्यारह, ठीक है, उतना तो कर सकते हो मेरे भाई। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.